सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा Dhyeya IAS team की ओर से आपका स्वागत करता हूं Dhyeya TV पर। हम बात करेंगे डेली करंट अफेयर्स के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे नीलामी के सिद्धांत को क्यों मिला अर्थशास्त्र का नोबेल। आपको पता है कि इकोनॉमी के क्षेत्र में भी हर साल नोबेल पुरस्कार दिया जाता है और इस समय हर क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं उनकी घोषणा की जा रही थी। इसी के क्रम में इकोनॉमी के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार दिया जाता है उसकी भी घोषणा कर दी गई है और इस बार का जो इकोनॉमी का नोबेल पुरस्कार दिया जा रहा है वह नीलामी के सिद्धांत से जुड़ा हुआ है। तो समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर यह जो नोबेल पुरस्कार दिया गया है इसमें नीलामी का सिद्धांत क्या है और इकोनॉमी के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार दिए जाते रहे इसका बैकग्राउंड क्या है। आइए हम इसको समझने का प्रयास करते हैं थोड़े से जो है कि ब्रीफ बैकग्राउंड के साथ। नोबेल पुरस्कार स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर हर साल दिया जाता है, जैसा कि हम लोगों को पता है। इन पुरस्कारों को जो प्रारंभ किया गया था देना वह 1901 से किया गया था और हर साल जो अल्फ्रेड नोबेल थे उनकी पुण्यतिथि जो कि 10 दिसंबर को होती है इस अवसर पर दिया जाता है। लेकिन इनकी जो घोषणा की जाती है वह अक्टूबर माह में कर दी जाती है, जैसे कि घोषणा की जा रही थी। प्रारंभ में जब नोबेल पुरस्कार 1901 में देने प्रारंभ किए गए तो जो क्षेत्र रखे गए उन क्षेत्रों में अगर कोई व्यक्ति, कोई संस्था बहुत अच्छा कार्य करती तो उसको नोबेल पुरस्कार दिया जाना था। ये क्षेत्र कौन से थे? शांति का था, साहित्य का था, भौतिकी का था, रसायन का था, चिकित्सा विज्ञान का क्षेत्र था। इनमें जो भी व्यक्ति और संस्था अच्छा कार्य करती उसको नोबेल पुरस्कार दिया जाता था। 1968 में स्वीडन के केंद्रीय बैंक ने अपनी 300वीं वर्षगांठ के अवसर पर अल्फ्रेड नोबेल की याद में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में भी उत्कृष्ट कार्य करने वालों को नोबेल प्राइज देने का निर्णय लिया। ये जो स्वीडन का केंद्रीय बैंक था ये वही बैंक है जहां पर अल्फ्रेड नोबेल अपनी संपत्ति छोड़कर गए थे, अपनी वसीयत छोड़कर गए थे, जहां अपने पैसे को उन्होंने जमा किया था और इसी बैंक में रखे हुए पैसे उस पर मिलने वाले ब्याज के माध्यम से हर साल ये नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। तो ये जो बैंक था इसने डिसाइड किया 1968 में कि हमें ऐसा करना चाहिए। इसी के कारण 1969 में पहली बार इकोनॉमी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया और जो पहला पुरस्कार इकोनॉमी के क्षेत्र में दिया गया था वह नॉर्वे के रेगनर एंथोन किटिल फ्रिस नामक एक व्यक्ति और नीदर नीदरलैंड के यान टिरबेर्गेन को दिया गया था। तो यान टिरबेर्गेन और जो है ये रेगनर एंथोन किटिल फ्रिस जो थे, इनको संयुक्त रूप से इकोनॉमी का नोबेल पुरस्कार जो कि पहला था 1969 में दिया गया। सामान्यतः जो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार होता है या इकोनॉमी के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार उन इकोनॉमिस्ट को दिया जाता है जिन्होंने अर्थशास्त्र के क्षेत्र में अर्थात इकोनॉमी के क्षेत्र में क्या किया हो, कोई नया इन्वेस्टिगेशन किया हो, कुछ एनालिसिस का अप्रोच विकसित किया हो और जो भी उसने किया हो उसके केंद्र में होना चाहिए कि अर्थशास्त्र अर्थात जो इकोनॉमी का जो क्षेत्र है उसके क्षेत्र में क्या हो सकता हो, रेडिकल चेंज आ सकता हो, बहुत बड़ा परिवर्तन आ सकता हो। इकोनॉमी के केंद्र में क्या है, पैसा, धन, वित्त, मैनेजमेंट, प्रबंधन और संसाधनों का सबसे बेहतर उपयोग। तो यदि कोई जो इकोनॉमिस्ट है वह क्या करता है, ऐसा कोई इन्वेस्टिगेशन करता है, एनालिसिस करता है जिससे इकोनॉमी के क्षेत्र में रेडिकल चेंजेस आ सकते हैं, उसका जो प्रभाव है वह इकोनॉमी पर अच्छा पड़ सकता है, उससे गरीबी दूर हो सकती है, संसाधनों का बेहतर प्रबंधन किया जा सकता है, वित्तीय प्रबंधन को और अच्छा किया जा सकता है। यदि कोई ऐसा अप्रोच उसके सिद्धांत उसके किसी भी कार्य में दिखता है तो यह दिया जाता है। वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर से अब तक इन पुरस्कारों को इक्यावन बार दिया जा चुका है और वर्ष 2020 में जब यह पुरस्कार 10 दिसंबर को दिया जाएगा तो यह इकोनॉमी के क्षेत्र में बावनवां पुरस्कार होगा। वर्ष दो हज़ार उन्नीस का जो पुरस्कार इकोनॉमी के क्षेत्र में दिया गया था वो भारतीय मूल के अभिजीत बनर्जी, एस्थर डुफ्लो और माइकल क्रेमर को संयुक्त रूप से दिया गया था। आपको पता है इनको जो पुरस्कार दिया गया था तो इनकी काफी चर्चा हुई थी। तीनों को जो पुरस्कार इसलिए दिया गया था क्योंकि इन्होंने क्या किया था कि जो डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स है इसको पूरी तरह से बदल दिया था। डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स यह कहता है कि हमें डेवलपमेंट में उन सभी चीजों को अपनाना चाहिए जिससे न सिर्फ विकास हो सके बल्कि जो सामाजिक आधारभूत संरचना है, जो गरीबी है, जो पिछड़ापन है, जो असमानता है, चाहे वो शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, सभी में क्या हो सके, अच्छा हो सके। जैसे आपने दो शब्द सुने होंगे, एक शब्द होता है समृद्धि, दूसरा जो शब्द होता है वह होता है विकास। तो समृद्धि किसको कहते हैं कि जीडीपी में क्या होता है, जब क्या होता है जो वृद्धि होती रहती है तो हम इसको कहते हैं समृद्धि हो रही। लेकिन क्या होता है जब इस समृद्धि से क्या होता है, गरीबी घटती है, असमानता घटती है, शिक्षा का स्तर अच्छा होता है, जो है कि स्वास्थ्य का स्तर अच्छा होता है, मानव विकास अच्छा होता है, तो इसको हम कहते हैं विकास। तो दरअसल क्या है, 1990 के दशक से जो हम डेवलपमेंट की इकोनॉमिक्स लेकर चल रहे थे उसी में इन तीन लोगों ने जो अपना सिद्धांत दिया था कि हम गरीबी को कैसे कम कर सकते हैं, जिसमें नाम था अभिजीत बनर्जी, एस्थर डुफ्लो और माइकल क्रेमर का। इन्होंने कहा कि जो हमारे सिद्धांत हैं और जो हमारे प्रयास हैं उसके माध्यम से क्या किया जा सकता है, गरीबी को कम किया जा सकता है। और इसी के कारण जो रॉयल स्वीडिश एकेडमी ने जब इन पुरस्कारों की घोषणा वर्ष 2019 में की थी तो उन्होंने कहा था कि इन तीनों अर्थशास्त्रियों ने अपने प्रयोग से डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स को पूरी तरह बदल दिया है, अर्थात उसको देखने समझने का जो नजरिया था उसको काफी बदल दिया है। और इसी के कारण वर्ष 2019 का जो इकोनॉमी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है उसकी घोषणा की गई। मैंने इसमें आपको देखिए पहले भी बताया था कि आखिर इकोनॉमी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार क्यों दिया जाए, क्योंकि उन्होंने क्या किया हो, कुछ ऐसा चेंजेस किया हो जिसका प्रभाव इकोनॉमी पर बहुत ज्यादा पड़ सकता हो। ठीक इसी तरह की चीज हमको वर्ष 2019 के नोबेल पुरस्कार के घोषणा के समय दिखाई देती है और ये दिखाई देती है गरीबी के क्षेत्र में, और डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स के कॉन्सेप्ट को पूरी तरह से इन तीन जो है इकोनॉमिक्स ने बदल दिया था। अब समय आता है वर्ष 2020 का, तो 12 अक्टूबर यानी सोमवार को अर्थशास्त्र के लिए जो नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं इनकी घोषणा की गई। और इस साल का जो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार है वह पॉल इस साल का जो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार है वह पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन को जो है कि दिया जाएगा और इनको चुना गया है। इन्हें जो पुरस्कार दिया जाएगा इन्होंने भी कुछ ऐसा किया था जिससे इकोनॉमी के क्षेत्र में रेडिकल चेंज आ सकता है, और यह तो था नीलामी के सिद्धांत और नील-, नीलामी के नए प्रारूपों को विकसित करने के कारण इनको यह पुरस्कार दिया गया। तो नीलामी का सिद्धांत क्या होता है, इसको आसान शब्दों में समझें तो नीलामी का मतलब क्या है कि कोई एक व्यक्ति, मान लेते हैं मैं ये मार्कर बेच रहा हूं, आप 10 लोग इकट्ठे हों, दसों लोग बोली लगाएं, जो सबसे ज्यादा बोली लगाएगा मैं उसको क्या करूंगा, दे दूंगा। यही क्या है, नीलामी है। और इसी प्रकार की हर चीज की आजकल नीलामी होती है, चाहे आप कोई टेंडर देखते हो, माइनिंग का टेंडर हो, स्पेक्ट्रम का टेंडर हो, या फिर जो है कि किसी भी चीज की हो, या कोई जो है कि घर हो, मकान हो, गाड़ी हो, सभी चीजों की लगभग लगभग नीलामी होती है। तो जो नीलामी का सिद्धांत इन्होंने प्रस्तुत किया, या जो नए नीलामी के प्रारूप अर्थात नीलामी कैसे की जाए, जो इन्होंने प्रारूप प्रस्तुत किया, इसको लगा कि इसको अगर हम अपनाते हैं तो इकोनॉमी के क्षेत्र में बहुत बड़ा परिवर्तन आ सकता है। प्रश्न आएगा कि आखिर ये कैसे हो सकता है। इसका उत्तर यह है कि चाहे हम हो, आप हो या सरकार हो, हर व्यक्ति क्या करती है, नीलामी करती है। केंद्र सरकार के स्तर पर देखें तो केंद्र सरकार क्या करेगी, चाहे वो माइनिंग के क्षेत्र हो, चाहे वो स्पेक्ट्रम के क्षेत्र हो, या फिर जो है कि वायुयान संचालन के क्षेत्र हो या किसी चीज़ का उत्पादन करने के लिए, तो हमेशा हमने देखा है कि उससे क्या होता है, बोली लगाई जाती है। केंद्र सरकार बहुत सी चीज़ों के लिए बोली लगवाती है, बहुत से प्रोडक्ट क्या करती है, बेचती है, बहुत सी चीज़ों के लिए लाइसेंस प्रदान करती है या टेंडर निकालती है। इसमें क्या लगती है, बोली लगती है। तो अगर बोली की प्रक्रिया अर्थात नीलामी की प्रक्रिया क्या होगी, अच्छी होगी, तो नीलामी से केंद्र सरकार को फायदा होगा, ठीक इसी तरह से राज्य सरकार को फायदा होगा। अगर हम और, और, और आप अभी कोई चीज नीलाम करते हैं और नीलामी की प्रक्रिया अच्छी होगी तो हमको आपको भी फायदा होगा। तो चाहे केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो या प्राइवेट जो है कि इंस्टीट्यूशंस हो, हर कोई क्या करता है, नीलामी की प्रक्रिया अपनाता है। अगर नीलामी की प्रक्रिया बहुत अच्छी हो, सरल हो, सहज हो, तो उससे सभी को लाभ हो सकता है। अब प्रश्न आएगा कि आम आदमी को क्या लाभ होगा। हम आपसे एक एग्जाम्पल जो है एक एग्जाम्पल दे हम आपको एक एग्जाम्पल देते हैं। एग्जाम्पल ये है कि जैसे हम कहें कि अब क्या होगा, 5G जो है कि नेटवर्क लगेंगे, तो 5G network के लिए 5G के क्या होंगे, स्पेक्ट्रम लाए जाएंगे। अब इन स्पेक्ट्रम को कोई कितने में खरीदता है उसी के हिसाब से क्या करेगा, वो रेट रखेगा। जैसे हम कहें कि एक स्पेक्ट्रम की कीमत अगर मान लेते हैं 100 रुपये है, तो वह क्या करेगा, अपने जो उपभोक्ता हैं अर्थात हम जैसे लोग हैं, उनको जब वो अपनी सर्विस 5G की बेचेगा तो कुछ रेट अलग रखेगा। लेकिन अगर उसी स्पेक्ट्रम को वह दस हजार में खरीदता है तो हम पर क्या करेगा, चार्ज ज्यादा रखे। तो अगर हम देखें तो हमारे पास चाहे खाने का सामान हो, चाहे कोई इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हो या कुछ भी जो आता है, उसमें कहीं ना कहीं नीलामी की प्रक्रिया जुड़ी होती है। इससे ही समझ में आता है कि नीलामी से हर व्यक्ति क्या होता है, प्रभावित होता है, क्योंकि ऊपर की जो संरचना है उसमें कई जगह नीलामी की प्रक्रिया अपनाई जाती है। और इसी के कारण कहा गया कि ये जो नीलामी के सिद्धांत इन्होंने दिए हैं, इसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार दिया जाना चाहिए। अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार को तकनीकी रूप से Sveriges Riksbank prize in economic science in memory of Alfred Nobel के नाम से जाना जाता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि आखिर इसको किस नाम से जाना जाता है, तो जो आपका ये नाम है इसमें कुछ चेंजेस करके वो दे सकते हैं। दो लोगों को दिया गया है, ये है मिलग्रोम और ये है आपके रॉबर्ट वी विल्सन। और ये जो दोनों लोग हैं अमेरिका की जो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है उसमें कार्यरत हैं। दोनों लोग लंबे समय से नीलामी की प्रक्रिया पर शोध कर रहे थे और इन्होंने कई तरह की नीलामी पद्धति जो कि नई पद्धति है उसको विकसित किया था। ये जो पुरस्कार दिया जाएगा इसमें जो इस पुरस्कार राशि में क्या होगा, जो है कि एक करोड़ की जो है कि क्रोना होगी, जो कि स्वीडिश मुद्रा है। और ये कोरोना, अच्छा वो कोरोना नहीं है जो बीमारी है, ये एक मुद्रा है, ये दी जाएगी। इसकी कीमत अगर भारतीय मुद्रा में देखा जाए तो लगभग 11 लाख अमेरिकी डॉलर होती है। इस प्रकार जो ये पुरस्कार राशि है इसके साथ विजेताओं को एक स्वर्ण पदक दिया जाएगा। और ये जो पुरस्कार दिया जाएगा ये नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में एक समारोह में 10 दिसंबर को दिया जाएगा।
अर्थशास्त्र का जो 2020 का नोबेल है, जैसा कि मैंने बताया, इकोनॉमी के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं उसके साथ ये बिल्कुल फिट बैठता है। इससे क्या होगा कि जो नई नीलामी की प्रक्रिया, ये जो नीलामी की प्रक्रिया में इन्होंने परिवर्तन किया है, इससे क्या होगा, नीलामी की प्रक्रिया न सिर्फ आर्थिक रूप से अधिक व्यवहार्य होगी अर्थात अधिक उपयोगी होगी, बल्कि नीलामी से प्राप्त होने वाला जो वित्त है, पैसा है, वो ज़्यादा होगा, सरल होगा, सहज होगा और आर्थिक रूप से लाभदायक होगा, इसलिए इनको यह दिया जाएगा। अर्थशास्त्र का जो नोबेल पुरस्कार इस बार जो दिया गया है, जैसा कि मैंने आपको बताया, पॉल और मिलग्राम और रॉबर्ट will Wilson को दिया गया है। तो इन्होंने जो नीलामी की प्रक्रिया में सुधार और शोध जो कर रहे थे, यह कोई नया नहीं है, लंबे समय से कर रहे थे। अर्थात इनको जो नोबेल पुरस्कार दिया गया है, यह सिद्धांत इन्होंने इस साल विकसित नहीं किए, लंबे समय से विकसित कर रहे थे। और इसका जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल होगा कि वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में ही मिलग्राम और विल्सन ने एक नई नीलामी पद्धति विकसित की थी, जिसका नाम जो था सिमुल्टेनियस मल्टीपल राउंड ऑक्शन, इसको इंग्लिश में भी लिख दिया है, सिमुल्टेनियस मल्टीपल राउंड ऑक्शन था। और ये जो प्रक्रिया इन्होंने विकसित की थी इसको अपनाया गया, और यह प्रक्रिया जो सबसे पहले अपनाई गई थी अमेरिका में United State Federal Communication Commission दूरसंचार, जो यह जो संस्था थी यूनाइटेड स्टेट की फेडरल कम्युनिकेशन कमीशन, इसने अपनाया था। और इसने क्या बेचा था इस नीलामी की प्रक्रिया से, दूरसंचार के जो स्पेक्ट्रम है इनकी नीलामी की थी उन्नीस सौ चौरानवे के बाद। और उन्नीस सौ चौरानवे में ही जैसा कि मैंने बताया इन्होंने नई जो नीलामी की प्रक्रिया थी इसमें अपने सुझाव दिए, इस सुझाव को अपनाया गया। और इससे क्या हुआ, अमेरिका की जो नीलामी की पद्धति है, चाहे वो किसी भी क्षेत्र की रही है, उसमें वह लाभकर सिद्ध हुआ और उसके बाद अनेक देशों द्वारा अपनाया गया। अर्थात यह जो पूरा नीलामी की प्रक्रिया या जो सिद्धांत इन्होंने प्रस्तुत किए वह कोई नया नहीं है, लंबे समय से क्या हो रहा है, उस पर कार्य हो रहा है, बहुत से देशों को उसको ला, उससे लाभ मिल चुका है। तो यही कहा गया कि इन लोगों को भी सम्मानित किया जाना चाहिए, क्योंकि हमेशा समय के अनुसार यह क्या कर रहे हैं, जो नीलामी की प्रक्रिया है उसमें परिवर्तन कर रहे हैं और उससे रेडिकल चेंजेस आ रहे हैं, इसलिए इकोनॉमी का नोबेल पुरस्कार इनको दिया जाना चाहिए, क्योंकि ये आर्थिक रूप से और जो है कि बहुत ही व्यवहारिक रूप से सफल हुए हैं। एग्जाम्पल 1994 से हम ले सकते हैं, अभी तक का जो पूरा इतिहास रहा है, इनकी जो नीलामी की प्रक्रिया वो सफल सिद्ध हुई है। उन्नीस सौ चौरानवे के बाद भी मिलग्राम और विल्सन द्वारा नीलामी की प्रक्रिया में कई प्रकार के परिवर्तन किए जाते रहे और उससे कई प्रकार के बदलाव आए। अब देखिए नीलामी की प्रक्रिया थोड़ा सा पहले हम ट्रेडिशनल समझ लेते हैं। तो नीलामी वह प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से किसी सामान वस्तु को बेचने के लिए उसके खरीदारों के बीच क्या करवाई जाती है, एक प्रतिस्पर्धा करवाई जाती है। प्रतिस्पर्धा कैसे कि मान लेते हैं ये मेरा घर है, मैंने बैंक से पैसा लिया और मैं डिफॉल्टर हो गया, मेरे पास पैसे नहीं है। अब इस बैंक को क्या किया जाएगा, नीलाम किया जाएगा। तो यहाँ पर क्या किया जाएगा, कुछ लोगों को जो है कि सूचना दी जाएगी कि हम इस घर को बेचना चाहते हैं। तो यह क्या करेंगे, सभी लोग आएंगे, इनके लिए चेयर डाल दी जाएगी और कहा जाएगा कि आपको अगर ये घर खरीदना है तो आप क्या करिए, बोली लगाइए। तो अब देखिए यहाँ पर मान लेते हैं मैं भी खड़ा हूँ, ये मेरा घर है, मेरे सामने बिक रहा है, इसमें से कोई कहेगा कितनी भी बोली लगाए। तो इस प्रक्रिया में क्या हुआ कि ये इसमें प्रतिस्पर्धा करवाया जाएगा, जो भी अच्छा रकम देगा, सबसे ज्यादा देगा, उसको सामान क्या किया जाएगा, बेच दिया जाएगा। इस प्रक्रिया में हुआ क्या, जो विक्रेता है, अर्थात मान लीजिए मैं हूं या मेरा बैंक का मालिक है जो बेचना चाह रहा है अपनी वसूली करने के लिए, तो जो विक्रेता है वह क्या करेगा, कई खरीदारों को एक साथ मिलाकर अपनी कीमत के सही मूल्य को जांचना चाहता है और फिर क्या करता है, जो सही कीमत दे पाता है वह उसको क्या करता है, सामान बेच देता है। वहीं जो दूसरा जो व्यक्ति है, ये जो खरीदने आए, इनके संदर्भ में अगर देखें तो इनको यह पता चलता है कि किसी सामान की कितनी कीमत हम दे सकते हैं। मान लेते हैं ये जो 9 नंबर का व्यक्ति है, इस सामान की कीमत 100 रुपए देने के लिए मूड बनाकर आया था कि हम 100 रुपए में एक घर खरीद लेंगे। अब ये जो 10वां व्यक्ति है ये आया था हम 85 रुपए देंगे, और मालूम चला कि जो बोली स्टार्ट हुई वह 10 रुपए से हुई और अंततः जो है कि 65 रुपए पर जाकर खत्म हो गई। अब 65 रुपए पर खत्म हो गई तो ये जो 9 नंबर का व्यक्ति जिसने सोचा था कि मैं 100 रुपए तक खरीद लूंगा, इसने कहा कि हम क्या करेंगे, 70 रुपए देंगे, और इस तरह से क्या हो गया, इसको घर मिल गया। अब ये घर मिल गया तो सोचिए कि इसके तो 30 रुपए बच गए। तो इसमें फायदा क्या हुआ, इसमें फायदा ये हुआ जो विक्रेता है उसको यह पता चला कि उसके सामान की एक्चुअल कीमत कितनी आंकी जा रही है। दूसरा जो खरीदने वाले लोग हैं वह समझ पाए कि किसी चीज का कितना मूल्य हम लगा सकते हैं जिससे हमें प्रॉफिट। और यही प्रक्रिया हर नीलामी की जगह अपनाई जाती है। इस प्रक्रिया में जो होता है, जो नीलामी की प्रक्रिया परंपरागत है, इसमें खरीदार जो है कि क्या करता है, कम से कम कीमत देना चाहता है। अर्थात जो मैं, जैसे हम लोग मकान खरीद रहे थे, 9-10 लोगों को जिनको बुलाया गया था, वो कम से कम कीमत देना चाहेंगे। जो विक्रेता है वो अधिक से अधिक क्या करता है, कीमत प्राप्त करने का प्रयास करता है। तो ये जो नीलामी की प्रक्रिया परंपरागत होती है ये दो रूपों में होती है, एक बंद लिफाफे के माध्यम से और दूसरा ओपन बिडिंग जिसको बोलते हैं। अर्थात लोग बैठ के, जैसे हमने देखा कि 10 लोग आए और उन्होंने क्या किया, अपने हाथ में तख्ती रखा और या बोली लगाते गए कि हम इतना बोलेंगे। तो जो बंद लिफाफे में ये जो नीलामी की प्रक्रिया है, इसके विषय में भी इन लोगों ने सुझाव दिए कि प्रक्रिया बहुत अच्छी नहीं है, पारदर्शी नहीं है। कारण क्या है, लिफाफा सबको एक दे दिया गया और कहा गया कि इस पे आप क्या करिए, अपने अपने रेट कोट कर दीजिए। रेट एक ही बार कोट करना है, एक ही बार लिखना है। तो मान लेते हैं मैंने लिख दिया 10 रुपए, दूसरे व्यक्ति ने लिख दिया 10 रुपए 50 पैसे। अब क्या होगा, ये इसको मिल जाएगा। बाद में मुझे लगा कि नहीं, मैं 10 रुपए नहीं, मैं 11 रुपए लिख सकता था। तो इससे क्या होगा, जो बार्गेनिंग हो सकती थी, एक प्रतिस्पर्धा हो सकती थी, वह नहीं होती थी। तो इस तरह के अगर हम देखें तो कई तरह के इन लोगों ने चेंजेस किए। तो ब-, जो बंद लिफाफे के माध्यम से बोली लगाई जाती थी वो बहुत पारदर्शी नहीं होती थी। मान लेते हैं ऐसे 10 लिफाफे जो है कि किसी के पास गए और उसने कह दिया हमने इस लिफाफे को दिया, हमें नहीं पता उस पर क्या कीमत कोट की गई थी, लेकिन दे तो होता क्या था कि जो लोग बैक डोर से मान लीजिए इस लिफाफे वाले ने पाँच ही रुपए इस पर कोट किया है, लेकिन क्या करे, जिसको खरीदना है, जिससे बोली जीतनी है, उसको कहे कि आप ऐसे पैसे ले लो, इसमें कम। तो कई तरह के भ्रष्टाचार इसमें होते थे, तो इसकी जो लोकप्रियता है और विश्वसनीयता है वह कम होती जा रही थी। जो सामने बैठकर बोली लगाने वाली प्रक्रिया है वर्तमान समय में वो भी बहुत व्यवहारिक नहीं रह गई थी, क्योंकि होता क्या था कि इस समय ग्लोबलाइजेशन का समय है, एक सामान को खरीदने वाला व्यक्ति हो सकता है वहां से दस हजार किलोमीटर की दूरी बैठा हो। तो ये जितनी चीजें हैं, चूंकि सभी चीजें अब डिजिटल हो चुकी हैं, इसलिए इन लोगों का प्रयास था कि जो भी चीजें हो रही हैं, जो डिजिटल ऑक्शन होता है, जो डिजिटल तरह से नीलामी होती है, हमको वो अपनाना चाहिए। और लंबे समय से जो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर नीलामी की प्रक्रिया अपनाई जाती है, उनमें इन लोगों का बहुत बड़ा योगदान। तो आप समझ सकते हैं किस प्रकार के इन्होंने चेंजेस किए हैं। वहीं जो अगर देखें जो नीलामी की थ्योरी है, इसमें हो, इसमें थोड़ा इसको हम थोड़ा सा और एक तरह से समझें कि ये एक संकल्पना है। इसके तहत क्या होता है, बाजार में किसी व्यापार में संसाधनों और वस्तुओं का एक पारदर्शी तरीके से आवंटन किया जाता है। आवंटन इस तरह से किया जा सकता है, किया जाता है जिससे संसाधनों का पूरी तरह से उपयोग किया जा सके। तो यह जो संकल्पना है, इसी संकल्पना में उन्होंने क्या किया है, चेंज किया है। और चेंज इसलिए किया है क्योंकि ये चेंज करना जरूरी था, और इसी के वजह से यह जो नया कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया है वह कॉन्सेप्ट यह है कि आखिर उसमें हम क्या-क्या यह चेंज करें जिससे कि क्या हो सके, फायदा हो सके। तो फायदा होने के लिए हम समझेंगे चेंजेस उन्होंने, मैंने पहले बताया कि डिजिटल प्लेटफॉर्म को कैसे अपनाया जाए, जो पुरानी नीलामी की प्रक्रिया थी उसके संदर्भ में सुझाव दिया। अब ये देखिए कि देखिए होता क्या है कि जो भी, जो, नीलामी होती है वो अक्सर उसमें देखा जाता है कि लोग उसी ग्राहक को ही सामान बेचते हैं जो उस सामान का सबसे ज़्यादा कीमत दे सकता हो। और इससे होता क्या है कि अगर हम इसको एक बड़े वैश्विक बाजार के संदर्भ में देखें तो हमें पता चलेगा कि जो वैश्विक बाजार में जो कोई सामान कितनी सस्ती है या कितनी महंगी है, ये इससे निर्धारित होगा कि उसकी जो बोली प्रक्रिया थी कैसी थी। मैंने आपको फाइव जी वाला जो एग्जाम्पल दिया उसको देखिए। वर्तमान समय में ट्रेजरी बिल जो सरकारें बेचती हैं, फॉरेक्स, तेल के कुएं, जमीन, हवाई अड्डे, रेलवे, ये जितनी चीजें सरकारें बेचती हैं ये सभी चीजें क्या होती हैं, नीलामी की प्रक्रिया से बेची जाती हैं। इसलिए जो नीलामी की प्रक्रिया है वो बहुत अच्छी हो, सरल हो, सहज हो, इसके लिए जरूरी। तो नीलामी के जो महत्वपूर्ण नियम होते हैं वो कुछ इधर इस प्रकार के होते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर लिखा है।
नीलामी के सबसे पहला जो महत्वपूर्ण नियम है वो यही है कि आखिर जब आप नीलामी करते हैं तो नीलामी के नियम क्या रखते हैं। नीलामी के नियम जितने अच्छे होंगे, जितने पारदर्शी होंगे, जितने अधिक लोगों के लिए सुविधाजनक होंगे, वह इतनी अच्छी। तो इन्हों लोगों ने, अर्थात इन दो लोगों को जिनको नोबेल पुरस्कार दिया गया है, मिलग्राम और विल्सन ने, इन्होंने कहा कि जो आपकी नीलामी की जो नियम होंगे वो बहुत स्पष्ट होने चाहिए, बहुत पारदर्शी होने चाहिए और समय पर सूचित किए जाने वाले होने चाहिए। ऐसा ना हो कि रेडिकल या तुरंत आप उसमें परिवर्तन। दूसरा कि जब भी आप नीलामी करिए तो वस्तु के विषय में पूरी जानकारी दीजिए कि मान लेते हैं आपको घर बेचना है, इस घर में आप ये बताइए कि क्या-क्या सामान है, उसमें कितनी सिलन है, कितने फर्नीचर है, क्या-क्या चीज़ है, जिससे क्या हो सके आपके सामान की कीमत अच्छी मिल सके। फिर इन्होंने कहा कि जो भागीदारों की संख्या है, अर्थात आप बोली के लिए 10 लोगों को बुला रहे हैं, 20 लोगों को या पूरे मोहल्ले को बुला रहे हैं, ये भी फिक्स होना चाहिए और ये हर चीज के संदर्भ में अलग होना चाहिए। और उन्होंने कहा कि जो भागीदारों की संख्या है इसके संदर्भ में प्रावधान हो, ये जितनी चीजें अच्छी होंगी उतनी ही क्या होगी, प्रक्रिया अच्छी होगी। साथ ही साथ वस्तु की प्रकृति कैसे है, कुछ चीजों की जो नीलामी है उसको लंबे समय पहले आप सूचित कर सकते हैं और कुछ चीजों के आप नीलामी के लिए आपके पास इतनी समय नहीं होता। तो वस्तु स्थायी है, अस्थायी है या उसके भविष्य की संभावना क्या है, इसको भी हमें देखना। कुल मिलाकर इन्होंने क्या किया, कई तरह के निष्कर्ष निकाले और ये जो महत्वपूर्ण नियम है इनमें क्या किए, परिवर्तन किए और कहा कि अगर हमें नीलामी की प्रक्रिया को अच्छा बनाना है तो हमें इन सभी चीजों पर ध्यान देना होगा। और इसी तरह से इन्होंने कहा कि हम अगर इस चीज को अपनाते हैं तो नीलामी की प्रक्रिया अच्छी होगी। अब थोड़ा समझते हैं कि विल्सन और मिलग्राम इन सभी बिंदुओं पर शोध कार्य करते हुए इन्होंने निष्कर्ष निकाले और ये कहा कि हमें इन चीजों को अपनाकर आगे बढ़ना चाहिए। जैसे विल्सन ये कहते हैं जो खरीदार होता है अर्थात जो बोली लगाने वाला होता है वो किसी वस्तु की कीमत कम क्यों देता है, हमें इस पर सोचना चाहिए। और ये जुड़ा किससे है, जो हमारे नीलामी के नियम है उससे जुड़ा हो। होता क्या है कि जो खरीदार होता है वह सुनिश्चित करता है कि वह जो कीमत दे रहा है बाद में उसे यह ना लगे कि उसने ज्यादा दे दिया। जैसे कि आपको पता है कि क्या है, हम एक प्रोडक्ट को लेने गए, इस प्रोडक्ट की एक्चुअल चीजें अगर हम नहीं जानते हैं तो हम हमेशा संशय में रहेंगे। मान लेते हैं मार्कर है, इस मार्कर को अगर मुझे पता हो कि इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं तो मैं इसकी पूरी खोल कर, दिल खोल कर क्या करूंगा, बोली लगाऊंगा, इसकी कीमत दूंगा। लेकिन जब मुझे पता ही नहीं है कि क्या-क्या कार्य कर सकता है तो मैं कहूंगा इसको 10 रुपए 5 रुपए में ही खरीदना है, उससे ज्यादा नहीं देना है। तो इन्होंने इस पर भी सुझाव दिए। दरअसल इस वजह से इन्होंने कहा, विल्सन ने कहा कि दरअसल ये इस वजह से होता है क्योंकि उस वस्तु से मिलने वाले प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष सामान की पूरी कीमत की जानकारी खरीदारों को नहीं होती। जैसा कि मार्कर है, अगर सामान्य व्यक्ति के लिए मार्कर क्या है, सिर्फ एक पेन है, मेरे लिए क्या है, ये एक आर्ट का पार्ट है, एक सीखने की चीज़ है। इससे मैं सैकड़ों चीज़ें कर सकता हूँ, मैं टीचिंग कर सकता हूँ, मैं आर्ट बना सकता हूँ, इससे मैं फाइल मैनेजमेंट कर सकता हूँ, इससे मैं पीडीएफ एडिट कर सकता हूँ, बहुत कुछ कर सकता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, ज़्यादा कीमत दूंगा। ठीक इसी तरह से अगर देखें तो अगर जो भी हम कीमत देते हैं उस कीमत के पीछे हमें हर चीज़ को स्पष्ट रखना चाहिए। जैसे अगर किसी एरिया में हमें टावर लगाना है तो टावर जब लगाने की बोली की जाए तो उस व्यक्ति को बताया जाए कि देखो आपको इस एरिया में जो टावर लगाना है इसमें अभी दस लोग रहते हैं, भविष्य में लेकिन यहाँ पे दस हजार लोग रहेंगे। तो सोचिए जब दस हजार लोग रहेंगे तो उस टावर की जो लाभ है वह कितना ज्यादा होगा। जब यह टावर वाले बोली लगाते समय इन दोनों तथ्यों को हम ध्यान में रखेंगे तो अच्छी कीमत क्या होगी, मिल पाएगी। ठीक इसी तरह से एक जो है कि कॉम, एक जो है कि इन्होंने और कॉन्सेप्ट दिया, एक सामान्य मूल्य और निजी मूल्य का। तो उन्होंने कहा कि किसी सामान या वस्तु के खरीदारों के बीच उसकी कीमत को लेकर अलग-अलग धारणाएं होती हैं, उन दोनों धारणाओं को स्पष्ट करना चाहिए। जो सामान्य कीमत होती है वो वह मूल्य है जो सबको दिखाई दे रहा है, वहीं निजी मूल्य अपने अपने रुचि पर निर्भर करता है। मान लेते हैं एक सीनरी लेते हैं, इस सीनरी का अगर सामान्य मूल्य देखें तो सब लोग कहेंगे दस से पंद्रह रुपए है, लेकिन कोई जो कला का पारखी होगा हो सकता कहेगा नहीं इसको तो मैं दस हजार रुपए भी दे सकता हूं। तो उन्होंने कहा कि हर चीज की जब बोली करवाई जाए तो दोनों मूल्यों को सामने रखा जाए और कहा जाए कि अगर आप इस चीज को जो खरीद रहे हैं, अगर आप इसको सामान्य व्यक्ति को बेचेंगे तो हो सकता है आपसे इतने में ले, लेकिन किसी कला के पारखी को अगर ढूंढ के बेचेंगे तो आपको ज्यादा लाभ मिलेगा। तो इससे क्या होगा, जो नीलामी की प्रक्रिया में जो शामिल हो रहे लोग हैं उनको दोनों तरह के मूल्य का पता होगा और उस पर क्या करेंगे, डिसीजन ले सकेंगे। मिल, मिलग्राम और विल्सन दोनों जो कि जैसा कि मैंने बताया कि इस यूनिवर्सिटी में कार्यरत हैं और लंबे समय पर इस प्रकार के शोध कर रहे हैं। तो इससे हमें ये समझ में आया कि इन्होंने जो ये नीलामी के नियम हैं इनको लेकर कई तरह के कार्य किए और इन्हीं कारणों की वजह से जो नीलामी की प्रक्रिया सरल, सहज, डिजिटल हुई है, उसी को देखते हुए और 1994 से जो परिवर्तन किए जा रहे हैं उन परिवर्तनों से जो नीलामी की प्रक्रिया अच्छी हुई है उसी के कारण ये इकोनॉमी का नोबेल पुरस्कार उन लोगों को दिया गया। I hope आप इस चीज़ को थोड़ा समझ पाए होंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.